किसान भाइयों, आज हम जिस विषय पर बात कर रहे हैं उसमें आप मुख्य फसल के अलावा अन्य फसलों को लगाकर कुछ आय के स्रोत अपने बढ़ा सकते हैं। बारिश का मौसम शुरू हो चुका है और कई किसान भाई अभी धान के बिचड़ा बो चुके होंगे और कुछ किसान भाई बोने की तैयारी में होंगे। धान का बिचड़ा लगाने के बाद हमारे पास 20 से 25 दिनों का समय बचता है, तो किसान भाई उस समय को आप उपयोग में ला सकते हैं। साथ ही कई खेत हमारे ऐसे भी होते हैं जो पड़ती पड़े रहते हैं, उन खेतों का उपयोग करके आप कुछ अन्य फसल उसमें लगा सकते हैं और अपने आय के स्रोत को बढ़ा सकते हैं। इसी विषय पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ हैं डॉक्टर अनिल कुमार सिंह। डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो आप हमारे किसान भाई बहनों को ये बताएं कि जो परती पड़ी फसलें जमीन होती हैं, वहां पर कुछ कौन से फसलों को हम लगाकर अपने आय के स्रोत को बढ़ा सकते हैं।
धन्यवाद मैडम। जैसा कि आपने बताया कि जो हमारे पास अभी 20-25 दिन का खाली समय है, इसमें कहीं कोई शक नहीं है कि धान हमारी प्रमुख फसल है।
हम्म।
करीब 80 से 90 प्रतिशत जो हमारा भूभाग है खेती योग्य, उस पर हम धान की खेती लेते हैं। लेकिन 10 से 20 प्रतिशत ऐसी भूभाग हमारे पास बच जाता है जो कि किसी परिस्थितियों बस उनमें हम खेती नहीं कर पाते हैं, और जिसमें से प्रमुख है जल की व्यवस्था, पानी की व्यवस्था, पटवन की व्यवस्था।
हम्म।
अगर उन परिस्थितियों में उन उन जमीनों पे कुछ हम ऐसी फसल का उपयोग करें, ऐसे फसल लें जो कम दिनों में हो जाती हैं और जिस भी अवस्था में फसल हो उस अवस्था में हम उसको जो है प्रयोग कर सकें, उसका उपयोग कर सकें।
हम्म।
तो ऐसी फसलों के ऊपर हम लोग आज चर्चा करेंगे, ऐसी कौन कौन सी फसल हैं जिनका हाँ किसान भाई उपयोग कर सकते हैं, बुआई कर सकते हैं।
हम्म।
क्योंकि हम देख रहे हैं इस बार रोहन नक्षत्र से ही बरसात की बूंदाबांदी होनी शुरू हो गई थी, जो अभी भी इतर जारी है, और ये बहुत ही शुभ संकेत है, पूर्वानुमान है, और जो बरसात की यहाँ गति है उस हिसाब से सामान्य बरसात अभी हो रही है बिहार में।
हम्म। हम्म। जी, तो जैसा कि आप बता रहे हैं कि मौसम अनुमान लगाया जा रहा है ये कि अच्छी बारिश होगी, तो इनमें कौन कौन से फसल किसान भाई लगा सकते हैं इन जमीनों में?
चूंकि मौसम साथ दे रहा है तो किसान भाई हमें उम्मीद है कि बिचड़े की रोपनी कर दिए होंगे। कुछ किसान भाई किसी परिस्थितियों पर अगर छूट गए हैं तो वो भी प्रक्रिया में लगे होंगे। लेकिन एक बार जब हम बिचड़ा की बुआई कर देते हैं तो उससे बुआई और रोपनी के बीच में जो कम से कम पंद्रह बीस दिन का समय मिलता है, इस समय का अगर हम सदुपयोग करते हैं उन फसलों को लगाने में, उन उन जगहों पे, उन जमीन पे जहाँ पे हम कभी कुछ सोचते ही नहीं हैं, तो हमें कुछ न कुछ पैदावार मिल जाएगी और साथ ही साथ उसमें रोजगार का सृजन होता है और हमारी आय के स्रोत भी बढ़ते हैं।
तो डॉक्टर साहब, ये बताइए कि कौन कौन से फसलों का किसान भाई प्रयोग कर सकते हैं, लगा सकते हैं इन जमीन?
जिन परिस्थितियों की हम लोग बात कर रहे हैं, दो बात को हम लोग को ध्यान रखना पड़ेगा। वहाँ पानी की व्यवस्था कम है और इसीलिए किसान भाई वहाँ कुछ लेते नहीं है, और वहाँ पे जो है बरसात के भरोसे इंद्र देवता के ऊपर ही सारी जो है दारोमदार है। तो उस उस परिस्थितियों को देखते हुए हमें दो बातों का ध्यान रखना चाहिए। पहली बात, वो फ़सल का प्रयोग किया जाए, उन फ़सल की बुआई की जाए, जो जिस स्थिति में हो, उस स्थिति में हम उसको कंज्यूम कर सके, उसका प्रयोग कर सके। साथ ही साथ संभव हो कि उनकी फसलावधि जो है गैस्टेशन पीरियड बहुत कम हो हो सके पचास से साठ दिन हो, नहीं तो सौ से एक सौ बीस दिन तो हंड्रेड परसेंट होना ही चाहिए। तो ज़्यादातर हम उन फ़सलों की बात करेंगे, उन प्रजातियों के विषय में बात करेंगे जो साठ सत्तर दिन में तैयार हो जाती हैं या अस्सी से नब्बे दिन में तैयार हो जाती हैं, ताकि जो है किसान भाई को जो मेहनत करें उसका उनका भरपूर लाभ मिल सके।
तो किसान भाइयों, इस बात का ध्यान रखना जरूरी है कि आ, कम से कम समय 60 से सत्तर दिनों में अगर कोई फसल तैयार हो जाती है तो वो उसको आपको आय का अच्छा आपका साधन बन सकता है। खाद्यान्न फसलों में कौन सी फसल आ, अच्छी होंगी इन परती जमीनों में लगाने के लिए?
जो परिस्थितियाँ हैं, जिस परिस्थिति में हम लोगों को ये खेती करनी है, उस कंडीशन में जो खाद्यान्न फ़सलें हैं उसमें जो मोटे दा, दाने वाली फ़सल हैं, जैसे कि ज्वार हुआ, बाजरा हुआ और आपका जो है मक्का हुआ, ये तीनों फ़सलें ऐसी हैं जो कि जिस परिस्थितियों में अगर मान लीजिए वो एक महीना डेढ़ महीना चल गई, बरसात नहीं होता, उस कंडीशन में अगर आ जाती हैं तो आप उसका चारे के रूप में प्रयोग कर सकते हैं। अगर कुछ और दिन हो गया, फ्लावरिंग भी उसमें हो गई, फूलन भी हो गया, उसमें दाने पड़ गए, तो आप भुट्टे के रूप में उसका प्रयोग कर सकते हैं, जैसे मक्का करते हैं वैसे आप जो है बाजरे का भी कर सकते हैं और ज्वार का भी कर सकते हैं। और खुदा न खास्ते ऊपर वाले की कृपा चलती रही और बरसात होती रही तो आप जो है फ़सल अपनी पूर्णावधि को जाएगी और आप जो पूरी फ़सल की जो है कटाई करेंगे। अब बात ये आती है कि अगर मान लीजिए बहुत ही ज़्यादा हम सशंकित है, डरे हुए हैं, तो हम सलाह दें किसान भाइयों को कि वो जो है बाजरे का प्रयोग करें। बाजरा एक ऐसी फ़सल है जो साठ सत्तर दिन में पैदावार दे जाती है, उसकी जड़ें काफ़ी अच्छी होती है और जो बलुई दोमट मिट्टी होती है वहाँ भी अच्छा पैदावार दे जाती है। और चूँकि फसलावधि इसकी बहुत कम है, इसलिए जो है ये सबसे ज़्यादा रिकमेंडेड है और ये जो है सूखा रोधी भी होती है। तो इसलिए अगर किसान भाई फसल अगर हम बोलें कि दूसरी फ़सल कौन सी प्रयोग करें तो आप मक्के का प्रयोग कीजिए, क्योंकि मक्का एक ऐसी चीज़ है जो किसी परिस्थितियों में आप उसको प्रयोग कर सकते हैं। अगर आपके दिमाग में ये है कि नहीं हमको चारा भी चाहिए और परिस्थितियाँ गड़बड़ हो चारे के लिए, तो, तो जो है ज्वार से बढ़िया कुछ भी नहीं हो सकता, आप ज्वार का प्रयोग करें।
तो डॉक्टर साहब ये बताइए कि खाद्यान्न फसलों के अलावा क्या कोई दलहनी फसल भी लगाया जा सकता है इसमें?
किसान भाइयों, दलहनी फ़सल में बहुत सारे आयाम हैं, बहुत सारे विविधीकरण हैं। दलहनी फ़सल का प्रयोग अवश्य किया जा सकता है क्योंकि दलहनी फ़सलें दो तरीके की हैं। एक तो ये जो वैवर्षी टाइप की हैं, जैसे अरहर है, कुछ एक वर्षी हैं जो कि एक सीज़न में ही, एक ही सीज़न में ख़त्म हो जाती हैं। तो पहले अगर बात करें बहुवर्षी अरहर, अरहर हम लोग प्रयोग करते हैं, सभी लोग अरहर का दाल पसंद करते हैं, लेकिन अरहर में भी कुछ ऐसी प्रजातियां हैं जो कि कार्तिक तक हो जाती हैं, शरद अवस्था में आते आते जो है वो जो है पैदावार दे जाती हैं। तो जैसे कि सबसे पुरानी है उपास 120 जो 120 दिन में हो जाती है, शरद करके एक प्रजाति है, और आशा करके एक नई प्रजाति अभी विकसित की गई है, जो कि सूखा रोधी भी है, सलाइन कंडीशन में भी हो सकती है और साथ ही साथ अगर एकाएक टेम्परेचर बढ़ जाता है, पछुआ हवा बहने लगता है या कुछ और भी गर्म वाली हवाएं चलती हैं तो उसमें भी जो है अच्छी पैदावार दी जाती है। इसका किसान भाई प्रयोग कर सकते हैं।
हम्म।
अगर अरहर की खेती करना चाहते हैं तो आशा का नामक प्रजाति का चयन करें।
जी।
अब बात आती है कि जो एक ही मौसम में हो जाती है, जैसे उड़द है, मूंग है, कुल्थी है। इनके विषय में यह है कि मूंग और अगर उड़द की बात करें तो मूंग जो है उड़द से थोड़ा दस पंद्रह दिन पहले तैयार हो जाती है। तो अगर किसान भाई सेफ रहना चाहते हैं, सुरक्षित रहना चाहते हैं तो मूंग का प्रयोग करें। और मूंग की कुछ ऐसी प्रजातियां हैं जो साठ से पैंसठ दिन में तैयार हो जाती हैं। प्रजातियां हैं जो कि पचहत्तर से अस्सी दिन में तैयार हो जाती हैं और साथ ही साथ कुल्थी की भी प्रजाति हैं जो कि अस्सी से नब्बे दिन में हो जाती हैं। कुल्थी का बुआई आप जो जुलाई से के बाद कर सकते हैं।
जी।
और अगर बात करें कि अब ये तो जितनी भी दलहनी फसलों की बात की, अगर ये जिस कंडीशन में है, अगर मान लीजिए ये फलन फूलन की प्रक्रिया में आ गई तो अच्छी बात है, आप इसकी फली तोड़ दीजिए, और नहीं होता है तो इसको जो है चारे के रूप में प्रयोग कीजिए, और भी कुछ नहीं हो पाता है तो इसको मिट्टी में दबा दीजिए, जो है जो है जैविक खाद के रूप में काम करेगा।
हम्म जी।
तो और साथ ही साथ आप ढैंचे का भी प्रयोग कर सकते हैं। ढैंचे की भी खेती आप कीजिए, उसमें जिस परिस्थिति में ढैंचा होगा उस परिस्थिति में आप उसका जो है ए, मिट्टी में दबा करके जो है हरी खाद का प्रयोग कर सकते हैं। नहीं तो और थोड़ी बड़ी हो जाती है और उसमें दुर्भाग्यवश फूलन और जो है फली लगने की प्रक्रिया नहीं होती है, तो इतनी बड़ी हो जाती है कि उसके पौधे का आप जलावन के रूप में प्रयोग कर सकते हैं।
डॉक्टर साहब ये बताइए हमारे किसान भाई बहनों को कि खाद्यान्न और दलहनी फसलों के अलावा क्या किसान भाई चारा या सब्जियों की भी खेती कर सकते हैं उसमें इन परिस्थितियों में?
बिल्कुल दुरुस्त फरमाया आपने। किसान भाई अगर चारे की खेती करना चाहते हैं तो जैसा कि हमने बताया बाजरा, ज्वार, मक्का, अगर ये फसल अपनी पूर्णावधि पे नहीं जाती है तो चारे के रूप में आपको प्रयोग कर सकते हैं। अब रही बात आपका ये कि क्या कुछ ऐसी फसलें हैं जो सब्जी के रूप में प्रयोग की जा सकती है। चूंकि परिस्थितियां ऐसी हैं कि बरसात के ऊपर पूर्णतः हम लोग उस पर आश्रित हैं और जो है जमीन हमारी थोड़ा ऊंचास है, ऊंचास जमीन जमीन जो होती है प्रायः वो जो है बलुई दोमट प्रकार की होती हैं। इस कंडीशन में वहाँ पर जो है उस मृदा में जो है नमी को संरक्षित कर पाने की जो क्षमता बहुत थोड़ा कम होती है। वनस्पति की वो जमीन जो जो कि समतल होती हैं और जो थोड़ा कम ऊंचास पे होती हैं, जो ऊंची जमीनें नहीं होती हैं।
हम्म
ऐसे परिस्थितियों में किसान भाइयों को सलाह दी जाती है कि वो जो है पत्ती पत्तीदार फसल का प्रयोग करें, जैसे कि मूली का प्रयोग कर सकते हैं। मूली की आप बुआई कर सकते हैं। मूली की ऐसी प्रजातियां आ गई हैं जो कि प्रकाश अवरोधी नहीं है और तापमान को भी वो उससे ज़्यादा उनको जैसे सेंसिटिव नहीं है, वो फोटो फोटो और थर्मो इनसेंसिटिव टाइप की जो है प्रजातियां आ गई हैं।
हम्म
किसान भाइयों को ये भी सलाह दी जाती है कि धनिया की भी बहुत सारी प्रजातियां आ गई हैं जो किन्हीं भी परिस्थितियों में जो है अपनी को जो है उत्पादन क्षमता देने की जो है क्षमता रखती हैं।
हम्म हम्म
तो किसान भाई ये दो मूली और जो धनिया की खेती अवश्य करें।
जी बिल्कुल। हम्म जी, क्योंकि ये बारह महीने हम किसान भाई उसको उगा सकते हैं।
जी जी।
जी, यदि किसान भाई धान की ही खेती करना चाहें तो इन जो उनचास आप ज़मीन बता रहे हैं परती ज़मीनों में धान के कौन से प्रभेद किसान भाई लें कि वो खेती कर सकते हैं?
जी, बहुत सही प्रश्न है, क्योंकि ये जो हमारा प्रदेश है ये धान का कटोरा है और धान जैसा कि हम लोग बोले कि 90 प्रतिशत भूभाग में धान की खेती होती है, तो हमारा हमारा एक उसमें जो मानसिक सेंटिमेंटल जुड़ाव है कि हम धान की खेती किसी भी परिस्थितियों में कैसे भी ले, चाहे फेल ही क्यों ना हो जाए।
हम्म हम्म। हम्म
तो किसान भाई अगर तत्पर हैं, डिटरमाइंड है कि हमें धान की ही खेती करनी है, तो ऐसी परिस्थितियों में किसान भाइयों को सलाह दी जाती है कि वो ऐसे प्रजाति का चुनाव करें जो जिनकी फसलावधि कम दिन हो, मतलब 100 से 120 दिन की हो, पहली बात। दूसरी, जिनकी पानी के प्रति चाहत कम हो, जो जैसे कि हम बोलते हैं कि वायुवीय धान, एरोबिक राइस का आप कल्टीवेशन करें। इसके लिए हमारे आईसीआर में यहाँ पटना में हम लोगों ने परीक्षण करके पाया है कि तीन चार प्रजातियाँ हैं जिनका किसान भाई प्रयोग कर सकते हैं। किसान भाइयों, अगर आप धान की खेती करने के तत्पर ही हैं तो आप जो है सी आर धान, सहभागी, शुष्क सम्राट, अभिषेक, इन प्रजातियों का चयन करें। इन प्रजातियों की फसलावधि 100 से 110 दिन के आसपास है। साथ ही साथ ये पानी इनकी जरूरत नहीं होती है।
हम्म
अगर एक दो सिंचाई की व्यवस्था हो जाती है तो आप सिंचाई अवश्य कर दें और साथ ही साथ इस बात का ध्यान रखें कि खेत में दरार ना पड़ने पाए।
हम्म
अगर आप ऐसा करते हैं तो आपकी पानी की जो लागत क्षमता है वो करीब 50 से 80 प्रतिशत तक घट जाएगी। साथ ही साथ आपके उत्पादन में भी कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। और जो पानी जनित रोग हो जाते हैं, अगस्त सितंबर में आप देखते हैं दुनिया भर की बीमारियां आ जाती हैं, कीड़े लग जाते हैं, वो जो पानी आप स्टैंडिंग रखते हैं, जो खड़ा पानी तीन चार सेंटीमीटर या तीन चार इंच लगा रहता है, उसके कारण जो रोग और कीड़े लगते हैं उससे भी निजात मिलेगी। तो आपका जो है खरपतवार से भी निजात मिलेगी, खरपतवार, कीड़े मकोड़े और रोग से भी आपको निजात मिलेगी। आपकी पैदावार अच्छी होगी अगर आप इन बातों का ध्यान रखते हैं तो।
तो किसान भाइयों, धान का बिचड़ा आप लगा चुके हैं, आपके पास 20 से 25 दिनों का समय है और जैसा कि डॉक्टर साहब ने आपको बताया कि आप आपके पास जो खेत ऐसे पड़े हैं प्रमुख खेत के अलावा जो कि परती हैं, ऊंचे हैं, तो उन खेतों में आप खाद्यान्न फसलों का, दलहनी फसलों का, कुछ सब्जियां भी ऐसी हैं जिन्हें आप लगा करके आय के स्रोत बढ़ा सकते हैं। साथ ही आप चारा का भी फसल उगा सकते हैं और इन फसलों को उगाकर खेती करके आप अपने आय के स्रोत को बढ़ा सकते हैं। डॉक्टर साहब, इन तमाम जानकारियों के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। किसान भाइयों, अगले अंक में फिर होगी मुलाकात, तब तक के लिए हमें इजाजत दीजिए। नमस्कार।
नमस्कार।